हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। जैसा कि आप सब लोग जानते ही होंगे और आपने चेक भी कर लिया होगा, SSC MTS and Havaldar की आंसर की जो है पब्लिश की जा चुकी है। ऑफिशियल लिंक जो है आउट हो चुका है और Expected cut off इसके अंदर क्या रहने वाली है मैं आपको बताने वाला हूं। मैं पहले भी बता चुका हूं, मेरे तरफ से जो Expected cut off है वो ही रहेगी। वीडियो का जो लिंक है उस वीडियो का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। मैंने नॉर्मलाइज्ड मार्क्स की भी कट ऑफ बनाई है और रो मार्क्स आपके कितने हैं उसके हिसाब से भी मैंने आपको कट ऑफ बताई है। तो बहुत से कैंडिडेट का इसमें एक क्वेश्चन जो है वो कॉमन क्वेश्चन है कि मेरा इसमें हो जाएगा या नहीं होगा, अगर मेरे एक या दो नंबर ज़्यादा आते हैं तो मैं क्या करूं। तो इस वीडियो में मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले बता देता हूं कि आपको आपके आंसर की किस तरीके से चेक आउट करनी है। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर डालना है और आपको पासवर्ड के अंदर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है बिना कोई सिंबल लगाए। जैसे कि मान लीजिए आपकी डेट ऑफ बर्थ 21/12/1994 है, तो आपको इसी तरीके से यहाँ पर ये फिल करके लॉगिन कर देना है। तो उसी टाइम आपका आंसर की जो है ओपन हो जाएगी और वहाँ से आप अपने रो मार्क्स जो हैं वो काउंट कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ कट ऑफ से जिन कैंडिडेट का एक या दो नंबर ज़्यादा होगा या जिनके मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं वो क्या करें। जैसा कि आप सब ज़्यादातर लोग जो है, ज़्यादातर कैंडिडेट जो है अपनी आंसर की चेक कर चुके होंगे और उन्होंने अपने मार्क्स भी कैलकुलेट कर लिए होंगे। तो आप कमेंट बॉक्स में अपने जो रो मार्क्स हैं वो टाइप कर दीजिएगा और अपनी शिफ्ट और डेट बता दीजिएगा, जिससे मुझे आंसर की के बाद जो मैं आपके लिए Expected cut off बनाने वाला हूँ उसमें मुझे इजी हो जाए और आपके लिए वो ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट दे सके। इसके अंदर आप अपने अटैम्प्ट लिखिएगा, आपके रो मार्क्स लिखिएगा और आपके किस दिन आपका एग्ज़ाम हुआ था आपका डे लिख दीजिएगा। तो बात करते हैं अब उन कैंडिडेट की जिन कैंडिडेट के मार्क्स जो हैं अच्छे नहीं आ पाए हैं। जैसे कि बहुत सारे कैंडिडेट थे जिन्होंने हंड्रेड हंड्रेड अटैम्प्ट कर दिए थे, वो सोच रहे थे कि मेरे हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स आ जाएंगे, लेकिन अब उनका उल्टा हो गया, उनके चालीस सवाल जो हैं रॉन्ग हो गए हैं और साठ सवाल जो हैं उनके राइट हो गए हैं। तो इस प्रकार से जो उनके मार्क्स आए हैं वो पचास आए हैं। बहुत से कैंडिडेट हैं जिनके मार्क्स जो हैं एट्टी के अराउंड हैं और कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके जो मार्क्स हैं वो सेवेंटी प्लस हैं। तो अगर कैटेगरी में कैटेगरी में अगर आपके सेवेंटी प्लस मार्क्स हैं तो कहीं ना कहीं आप सेफ हैं, टीयर टू के लिए आप तैयारी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप you are ओबीसी वगैरह के अंदर हैं तो आपको 70 प्लस पर थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। ऑफिशियली जनरली यूआर और ओबीसी के लिए। अगर आप एससी और एसटी में 70 प्लस नंबर ला रहे हैं तो आपका टीयर टू में सिलेक्शन होना तय है। वहीं अगर जिन कैंडिडेट के एक दो नंबर मार्क्स ज़्यादा हैं वो निराश ना हो। आने वाली जो आने वाली जो वैकेंसी हैं एसएससी की हैं या फिर बैंक की हैं, और अभी आने वाले समय में एसएससी सीपीओ भी आपका आने वाला है, तो उनकी तैयारी कीजिए अगर आपके ज़्यादा ही कम मार्क्स हैं तो। और आपने इस एग्ज़ाम के अंदर जितनी भी गलतियाँ की हैं उनसे सीखिए, और सीपीओ में जो एसएससी का सीपीओ होने वाला है या फिर जो हेड कांस्टेबल होने वाला है उसके लिए आप तैयारी कीजिए और उन एग्ज़ामों में ये गलती ना कीजिएगा। Expected cut off की अगर मैं बात करता हूँ तो Expected cut off मैं आपको बता चुका हूँ। Expected cut off जो मेरे तरीके से है, मैं कभी भी Expected cut off को प्रेफर नहीं करता हूँ, मैं रेंज को प्रेफर करता हूँ, क्योंकि कट ऑफ प्रिडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन रेंज आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इस रेंज से इस रेंज के बीच में अगर आपके मार्क्स हैं तो आप इजीली टीयर टू के लिए जा सकते हैं। और ये रेंज मैं आपको बता चुका हूँ, ये नॉर्मलाइजेशन के साथ भी मैं आपको बता चुका हूँ और विदाउट नॉर्मलाइजेशन भी मैं आपको विदाउट नॉर्मलाइजेशन भी मैं आपको बता चुका हूँ। दोनों वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से जाकर दोनों वीडियो को अच्छी तरह देख सकते हैं और समझ सकते हैं। और आपके स्टेट की कट ऑफ क्या जाएगी ये भी मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है, प्रीवियस ईयर में कितनी कट ऑफ गई थी और इस साल कितनी कट ऑफ जा सकती है। सभी जो वीडियो हैं, ये तीनों वीडियो जो हैं, इनका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।